अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले Exercise twenty one point two. अच्छा, Exercise twenty one point two में हम क्या करें, Partial Fraction. तो आप लोग को ये लगेगा भाई इक्कीस पॉइंट वन में भी हमने Partial Fraction से किया था, पर उन क्वेश्चन में और इस क्वेश्चन में क्या फ़र्क है ये मैं अभी आपको बताती हूँ। ये क्वेश्चन है आपके सामने four x minus three x plus one का होल स्क्वायर। तो आप लोग को लग रहा होगा कि भाई हम पहले x plus one का होल स्क्वायर का फॉर्मूला खोलेंगे, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर ये आपको रूट्स मिले हुए हैं, बस फर्क ये है कि समझेंगे x plus one ना यूं दो बार लिखा हुआ है, समझना नहीं है, असल में है भी ऐसा ही। देखिए यहाँ वन पावर है, यहाँ वन पावर है, वापसी ऐड करेंगे यही वैल्यू बनेगी। तो इसका मतलब इस वक्त जो आपके पास रूट्स हैं वो सेम रूट्स हैं, और जब रूट सेम होते हैं तो हम उसको उस तरह Partial Fraction में रिजॉल्व नहीं करते जिस तरह हमने अपनी प्रीवियस वीडियो में किया है। उसमें रूट्स थे डिस्टिंक्ट या डिफरेंट, जबकि इसमें रूट्स हैं सेम। तो इसका मतलब इसको जो आप डिकम्पोज करेंगे, जनरली भी मैं लिख कर बता सकती हूँ, लेकिन मैं आप लोग का वक्त बचाने के लिए इसी क्वेश्चन से मैं आपको बताती हूँ कि फोर एक्स माइनस थ्री है और ये है एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो इसको आप Partial Fraction में इस तरह डिकम्पोज करेंगे, मतलब आप ए करके रूट्स लिखते थे ना, मतलब ए और रूट्स, तो यहाँ भी आप रूट्स ही लिखेंगे, लेकिन किस तरह रूट्स लिखेंगे चलो जनरली भी मैं आपको बता ही देती हूँ। जैसे कि यहाँ पर अगर आपके पास कोई फ्रैक्शन है, मतलब पॉलिनोमियल है ऊपर, सही है, तो आप इसमें क्या करेंगे, रूट्स में से ए को करेंगे माइनस। ए क्या है, वो एक्स का नंबर है, मतलब जो एक्स की वैल्यू आएगी आपके पास वो कहलाएगी। मतलब क्या, जैसे यहाँ प्लस वन है ना, तो एक्स पॉजिटिव वन है तो is equal to के साथ जाकर नेगेटिव वन हो जाएगा, तो ये वैल्यू आपको यहाँ पुट करनी है, ठीक है। तो ये इसको डिकम्पोज किस तरह करना है, जैसे ए और आप लिखेंगे x minus ए, इस तरह x minus ए एक बार, और फिर जैसे कि यहाँ पर पावर टू है तो आप लिखेंगे b b b b b और x minus ए का स्क्वायर। सपोज कर लें ये पावर टू नहीं पावर थ्री है, तो फिर आपको c और x minus ए का क्यूब भी करना होगा, इसी तरह सो ऑन। तो इसका मतलब अब हम इसको करते हैं ब्रेक। x plus one है तो आप एक बार x plus one लिख लेंगे। ये जो x minus one root की वैल्यू है ना, ये x की वैल्यू है, बाद में देखेंगे, मैं बता दूंगी आपको, थोड़ा सा मैंने कंफ्यूज किया। x plus one लिख लेंगे, फिर आप b और दोबारा ये x plus one लिखेंगे, लेकिन होल स्क्वायर के साथ। ये डिफरेंस आ गया, स्क्वायर तक है तो आपने ये कर लिया। इसको तो आप नेम दे देंगे इक्वेशन वन का, जैसा कि हमने, अगर आपने वो प्रीवियस वीडियो देखी है तो आपको याद होगा कि हमने ऐसा ही किया था। बस ये समझाने के लिए कि इस बार मैं स्क्वायर क्यों अप्लाई कर रही हूँ, तो वो बताने के लिए मैंने ये आपको तरीका या इस समझे इसका तरीका डिफरेंट है, इसलिए आपको मैंने बताया। अब सेकंड स्टेप क्या था वहाँ? सेकंड स्टेप ये था कि डिनोमिनेटर में जो इसका डिनोमिनेटर होता था उसको हम दोनों से मल्टीप्लाई कर देते थे। क्या करते थे, मल्टीप्लाई बोथ साइड में यहाँ लिख देती हूँ, multiply both side by x plus one का होल स्क्वायर। तो क्या होगा भाई, यहाँ मैं इसको अगर लिख कर दिखाऊं, क्योंकि अभी ये फर्स्ट टाइम कर रहे हैं आप लोग, अगर कोई फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहा हो तो उसको लिख कर दिखाना ज़रूरी है। बाकी ये टर्मिनोलॉजी ऐसी ही रहेगी, four x minus three x plus one का होल स्क्वायर। इसी तरह ए है, हाँ ए है, यहाँ पर तो x plus one का होल स्क्वायर से भी मल्टीप्लाई होगा और ये ए एज it is रहेगा और इस डिवाइड में x plus one भी एज it is रहेगा। इसी तरह ये b है, b क्या बल्कि x plus one का होल स्क्वायर यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा, पूरी इक्वेशन से मल्टीप्लाई होगा, बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, ठीक है। यहाँ से तो कैंसिल, इधर से स्क्वायर से एक कैंसिल और स्क्वायर से ये पूरे पूरे कैंसिल, तो that's mean four x minus three और x plus one ए और यहाँ पर आपके पास b बच जाएगा। इसको आप कह दें इक्वेशन टू। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब आपको करना ये है कि आप इसको पहले तो मैं ए को मल्टीप्लाई नहीं करवाती थी ना, अब आप ए को मल्टीप्लाई करवा दें। और फिर मैं सोचूं यार इसे इक्वेशन टू नाम देने का फ़ायदा नहीं है, तो मैं इक्वेशन टू पहले मल्टीप्लाई करवा देती हूँ फिर नेम करती हूँ, क्योंकि ये तो हम सेकंड मेथड कर रहे हैं ना, केस टू कर रहे हैं, केस वन थोड़ा ना कर रहे हैं। एक्स ए जा ए जा हो जाए, x A R sorry x A R हो जाएगा, A x A one are a. अब बी तो एज it is है ही, आप इसको इक्वेशन टू का नाम दे दें, इसको नाम देने की ज़रूरत नहीं है, या मैं क्या करूँ, इसको इक्वेशन थ्री कह देती हूँ, कोई मसला नहीं है, ठीक है। यूज़ तो होगी नहीं वैसे, लेकिन चलें इक्वेशन टू का नाम दे सकते हैं, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन में ऐसे ही करूँगी। अब क्या करना है, अब आपको जो सेकंड मेथड मेथड के अकॉर्डिंग मैंने मल्टीप्लाई करवाना करवाया है तो यकीनन कोई मकसद होगा। आपने एक्स एक्स को कंपेयर करना है और कांस्टेंट कांस्टेंट को कंपेयर करना है। तो पहले मैं वर्डिंग मेंशन करूँ, ये मैंने वर्डिंग मेंशन कर दी, comparing coefficient of x. X को कंपेयर का मतलब ये था कि इसके कोएफिशिएंट, तो यहाँ फोर एक्स है, यहाँ ए एक्स है, तो क्या हो जाएगा, सिर्फ कोएफिशिएंट आपने यूज करना है, तो four is equal to a. इसी तरह आप कांस्टेंट को कंपेयर करेंगे, यहाँ माइनस थ्री है और ये दोनों ही कॉन्स्टेंट्स हैं, ये दोनों ही कॉन्स्टेंट्स हैं, तो आप ए प्लस बी लिख देंगे। अब ए की वैल्यू तो आपके पास आ गई जो कि आपको इक्वेशन वन में पुट करनी है, बी की वैल्यू अभी नहीं आई है। क्या करना है आपने, यहाँ पर माइनस थ्री है, जहाँ ए की वैल्यू है ना फोर, वो भी आपने प्लेस करनी है।
अब ये फोर पॉजिटिव का है तो is equal to की इस साइड जाकर हो जाएगा नेगेटिव का, तो नेगेटिव का हो जाएगा तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस का सेवन आ जाएगा। क्यों आएगा भाई, अगर मैं यहाँ लिख कर दिखा दूँ, माइनस का थ्री है, माइनस का फोर हो जाएगा और ये बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस के सेवन। तो ये आपके पास ए और बी की जो वैल्यू आ गई है, इसे आपने प्लेस करना है ये जो है इक्वेशन वन, उसमें इक्वेशन वन देख लें, ये एज it is लिखा जाएगा, यहाँ ए की जगह वैल्यू आएगी, बी की जगह वैल्यू आएगी। तो मैंने कहा चलो मैं आपको दिखा दूँ इक्वेशन, तो खैर इक्वेशन को नज़र नहीं आ रही थी इसलिए फोर एक्स माइनस थ्री लिखा हुआ इक्वेशन में, उसको तो मैंने as it is just copy किया है और डिनोमिनेटर भी मैंने एज it is copy किए हैं, ठीक है, जो कि मैंने अभी आपको दिखाया भी था। स्क्वायर, ये ए की वैल्यू हमारे पास है फोर एंड बी की वैल्यू है माइनस सेवन, तो ये हो गया हमारा आंसर, इजी। चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें, बस यही टर्म मिसिंग है जिसमें ए बी लिखना है, बाकी पूरा क्वेश्चन इसमें आ रहा है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। इसके बाद स्टेप्स बिल्कुल सेम है इस क्वेश्चन में, बस आपको ये लग रहा होगा कि भाई ये तो पिछला exercise twenty one point one तरह का वन की तरह का केस है, इसमें डिस्टिंक्ट रूट्स हैं। बिल्कुल है, क्योंकि एक्स स्क्वायर जो है ना वो तो बराबर होगा जीरो के, तो इसका मतलब इसमें आपके पास जो दो रूट्स हैं वो जीरो है, लेकिन सेम रूट्स कहलाएंगे ना। एक्स स्क्वायर है, जब स्क्वायर रूट करते हैं तो दो बार जीरो आता है, तो that's mean कि इसके लिए सेम रूट्स कहलाएगा। हाँ, ये डिस्टिंक्ट रूट है, तो कुछ नहीं करेंगे आप लोग, नहीं कुछ नहीं करेंगे तो फिर तो काम नहीं चलेगा, लेकिन कुछ ना कुछ करना है। बस सिंपल है, इसमें हमने करना ही है कि x square plus seven x plus three और एक्स स्क्वायर आपको बताइए तो आपको एज it is लिखना ही होता है। ओके, अब आपने इसको बराबर लेना है ए के। अच्छा, यहाँ पर तीन रूट है, इसके दो होंगे, तो आप एक बार इसको एक्स कहेंगे और जैसा कि क्या कहते हैं हमने एक बार किया है बी, तो बी की वैल्यू को आप एक्स स्क्वायर करेंगे। अच्छा, मैंने आपको जनरल टर्म बताई थी एक्स माइनस ए और एक्स माइनस, तो वो मैंने इस केस के लिए बताई थी कि अगर एक्स माइनस वन हो कहीं पर उसका होल स्क्वायर हो, ये मैं बताना भूल गई, तो उसमें आप ये करेंगे कि एक्स माइनस ए फिर इस तरह एक्स माइनस मतलब स्क्वायर, एक कंडीशन बनाई थी, वो स्पेसिफिक नहीं है। यहाँ पे एक्स है तो आप एक्स ही लेंगे और फिर एक्स का स्क्वायर। हाँ, अगर एक्स प्लस थ्री होता और उसका होल स्क्वायर होता, जैसे अगर इस पर स्क्वायर लगा हुआ होता, तो आप क्या करते हैं एक्स प्लस थ्री और फिर एक बार एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करते। आप एक्स प्लस थ्री के लिए क्या करें, सिंपल सी लिखें और एक्स प्लस थ्री लिखें, जैसा कि हमने प्रीवियस एक्सरसाइज में इक्कीस पॉइंट वन में किया था। तो यहाँ तक तो हमने कर लिया क्वेश्चन, इक्वेशन वन बोल दिया। सेकंड स्टेप वही सेम बिल्कुल as it is, multiply both side by denominator of this value. वैसे आप लोग चाहे तो एल सी एम मेथड भी यूज कर सकते हैं, पर मुझे ये ज़रा सिंपल लगता है।
चलें भाई मल्टीप्लाई करते हैं फिर x square x plus three से। तो मैंने यहाँ लिखा एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस थ्री। अब मुझे यहाँ भी ब्रैकेट लगाना पड़ेगा मजबूरन, x square plus seven x plus three और denominator same x square x plus three. ये तो एक साइड की कहानी हुई। सेकंड साइड में भी यही x square x plus three और ये ए और डिवाइड में एक्स। बी के लिए भी यही, कुछ चेंज तो होना नहीं है। क्या होगा, अरे बी के साथ तो मैंने ये लिखा नहीं, कोई बात नहीं, इस साइड लिख देती हूँ, उस साइड लिखो या इस साइड लिखो, मतलब टू मल्टीप्लाई बाय थ्री करो या थ्री मल्टीप्लाई बाय टू करो, बात तो एक ही है ना। एक्स प्लस थ्री और यहाँ पर एक्स। अब सी के साथ भी करना है तो सी के साथ भी x square x plus three, square भी नज़र नहीं आ रहा, एक्स प्लस थ्री भी नज़र नहीं आ रहा और ये सी नज़र आ रहा है, खैर कोई नहीं। तो और यहाँ पर एक्स प्लस थ्री, ठीक है। अब देखें भाई क्या क्या आपके पास कैंसिल आउट हो रहा है। ये तो पूरी वैल्यू कैंसिल आउट हो रही है, यहाँ पर सिर्फ x cancel out हो रहा है और यहाँ पर भी x ही कैंसिल हो रहा है, यहाँ पर x plus three, ठीक है। तो हमारे पास रिमेनिंग क्या है, यहाँ इस साइड रिमेनिंग है x square plus seven x plus three और यहाँ पर रिमेनिंग क्या है, x है एक और x plus three है, ठीक है। और ये a तो है ही क्योंकि इनकी तो हमें निकालनी होती है वैल्यू। इस तरह यहाँ पर भी मैं जो अब रिमेनिंग बचा इसी साइड लिखती हूँ x और फिर x plus three और फिर b, ठीक है। और एक मिनट, मेरे ख्याल से कोई तो मिस्टेक की है मैंने, हाँ की है। यहाँ पर ना x square था, ये x square है तो पूरा की पूरी वैल्यू कैंसिल होगी, कुछ तो फर्क आना चाहिए ना, ये कैसे कि a की वैल्यू और b की वैल्यू बराबर हो जाएगी। एक्स स्क्वायर था, डेट्स में एक्स स्क्वायर और पूरी वैल्यू कैंसिल, ठीक है। अच्छा यहाँ पर एक्स स्क्वायर और c, अब सही है इसके पास, अब थोड़ा सा सही हमारे पास इक्वेशन बन सकती है। अब इसको आप नाम दे दें इक्वेशन टू का, ठीक है। अच्छा इसमें ना हम कोएफिशिएंट कंपेयरिंग मेथड वाला भी ये मेथड यूज करेंगे मेथड, लेकिन वो यूजफुल हो सकता है मे बी ए के लिए। फिलहाल तो ये x प्लस थ्री एक रूट है तो आप उसको पुट कर दें जैसा कि हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था, लेकिन आप लोगों ने तो वो वीडियो देखी नहीं होगी तो देख लीजिएगा। क्या करेंगे हम रूट्स को करते हैं प्लेस, ये सेकंड स्टेप हमारा होता है, बल्कि नहीं first step second third step हमारा होता है। तो x is equal to three है ना पॉजिटिव का, तो हमें माइनस का थ्री लेना होगा। क्यों माइनस का थ्री लेना होगा, मैं उस वीडियो में बता चुकी हूँ कि प्लस का थ्री है is equal to zero है, तो प्लस का थ्री is equal to के साथ मूव करते ही माइनस का थ्री हो जाएगा, is equal to के साथ नहीं मतलब उस तरफ मूव कर, मूव करते हैं।
In equation two. ये मैं कर रही हूँ प्लेस, मैं कर रही हूँ डिजाइनिंग फजूल की, खैर इसको छोड़ दें। अब क्या हुआ, x is equal to minus three, आप जहाँ जहाँ x है वहाँ रखेंगे माइनस थ्री, यहाँ x है तो माइनस थ्री का square plus seven minus three plus three, ठीक है। इसी तरह माइनस थ्री मल्टीप्लाई ब्रैकेट बना दिया, सही रहता है ब्रैकेट ना, minus three plus three a, और फिर यहाँ b के साथ भी minus three plus three b, और c के साथ माइनस थ्री का स्क्वायर और c, सही। Minus three plus three cancel तो zero, minus three plus three cancel तो जीरो, तो मीन्स तो a और b तो हो गया जीरो, तो a और b पूरे पूरे हो जाएंगे जीरो। c क्या होगा, थ्री थ्री नाइन, तो नाइन, और पॉजिटिव का नाइन क्यों, क्योंकि इवन पावर है, नाइन सी। यहाँ देख लेते हैं, थ्री थ्री नाइन, ये भी पॉजिटिव हो जाएगा, सेवन थ्री twenty one plus minus minus, और ये पॉजिटिव का थ्री। अभी भी सोल्यूशन तो बाकी है ना, क्या करेंगे, माइनस का ट्वेंटी वन है और थ्री है, तो थ्री और नाइन होते हैं, पहले इनको ऐड कर लेते हैं, थ्री और नाइन होते हैं अलेवन, ट्वेंटी वन में से सॉरी थ्री और नाइन होते हैं ट्वेल्व, ट्वेंटी वन में से ट्वेल्व आप कर दें माइनस, तो आपके पास आंसर आ जाएगा माइनस नाइन। खैर अलग अलग भी कर सकते थे, कोई मसले की बात नहीं थी। अब क्या करना है, अब हमें यही करना है कि नाइन से नाइन कैंसिल, तो मीन्स माइनस वन, सी की वैल्यू हमारे पास आ गई माइनस वन। अब अगर आप देखें कि मैं ज़ीरो पुट करूंगी तो ये वैल्यू पूरी ज़ीरो हो जाएगी और ये ज़ीरो हो जाएगी। बी की वैल्यू ज़ीरो पुट करने से निकल सकती है, और ज़ीरो क्यों पुट करेंगे भाई, जब एक्स स्क्वायर होता है तो ये भी तो ज़ीरो के बराबर होगा, तो मैं स्टार्ट में बता चुकी हूँ, तो आपके पास दो रूट्स जो है वो ज़ीरो है, तो आप एक की वैल्यू तो ज़ीरो पुट करके निकाल सकते हैं, आप आपके दिमाग में आएगा, या तीसरे की वैल्यू कैसे निकलेगी, तो वो भी कोई इतने मसले की बात नहीं है, वो भी हम निकाल लेंगे। उसको कैसे निकालेंगे, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में मेथड यूज किया था, कौन सा मेथड था, कंपेयरिंग मेथड। फिलहाल तो अभी जीरो तो पुट करें, यहाँ भी जीरो आएगा तो जीरो का स्क्वायर प्लस सेवन और जीरो, इसी तरह प्लस थ्री, और यहाँ पर भी जीरो जीरो प्लस थ्री और a plus zero plus three और बी प्लस जीरो स्क्वायर और सी। अब ये तो जीरो है ना, तो जीरो से मल्टीप्लाई होने के बाद ये पूरी वैल्यू जीरो, ये जीरो नहीं होगा, देखिए जीरो प्लस थ्री थ्री होता है तो थ्री बी होगा, हाँ ये जीरो हो जाएगा, तो आप इसको तो थ्री बी लिखें, जो जीरो हो गया उसे लिखने का फायदा ही नहीं है। सेवन जीरो जीरो इसको छोड़ देंगे, ये भी जीरो, सब जीरो भाई, तो थ्री ऐसे ही लिखते हैं। इसी तरह थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, तो ये बी की वैल्यू हो जाएगी आपके पास वन, और आप चाहे तो थ्री यहाँ मल्टीप्लाई में है, यहाँ ले जाए डिवाइड में लिख कर फिर कैंसिलेशन कर दें, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलें भाई इसको कर देते हैं बॉक्स में बंद, इसको भी बॉक्स में बंद। अब क्या रह गया हमारे पास, बी और सी तो आ गया, ए रह गया, तो जीरो भी हम पुट कर चुके हैं, दूसरा रूट भी हमारे पास जीरो ही था, तो अब हम जीरो तो पुट करके ए तो निकाल सकते ही नहीं है। तो अब हम मेथड यूज करेंगे कंपेयरिंग मेथड। भाई कंपेयरिंग कोएफिशिएंट ऑफ पहले मैं लिखने वाले थे, फिर मैंने देखा कि भाई इस इक्वेशन में तो एक्स यहाँ भी है यहाँ भी है, तो ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी इक्वेशन है, तो पहले मैं इस इक्वेशन को रीराइट करती हूँ ज़रा सही करके। मैंने लिखा x square plus seven x plus three, ठीक है, और यहाँ भी मैं मल्टीप्लाई करवा रही हूँ। कैसे मल्टीप्लाई करवा रही हूँ भाई, एक्स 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 स्क्वायर और एक्स थ्री ज़ा थ्री एक्स, ठीक है। अब मैं इस तरह लिख लेती हूँ और ए को तो मैं बाहर वैसे ही रहने दूंगी। अच्छा बी और सी का कोई काम नहीं है, लेकिन अब मैं एज it is इसको कॉपी कर लेती हूँ जैसा कि वो लिखा हुआ है, एक्स प्लस थ्री और बी और इसी तरह एक्स स्क्वायर और सी, ठीक है। अच्छा अब हमें कोएफिशिएंट जो कंपेयर करने हैं वो किस तरह करने हैं, इसको ना पहले थोड़ा सा और मल्टीप्लाई करें, x square plus seven x plus three, क्योंकि मैं एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को कंपेयर करना चाहती हूँ, तो पहले ये मल्टीप्लाई हो जाए, ए एक्स स्क्वायर है ना, तो x square a plus three x a plus b x. अच्छा इसको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है ना, इससे लोग चल कर दिया b x plus three b और ये एक्स स्क्वायर सी है। अब देखिए ये भी एक्स स्क्वायर है, ये भी एक्स स्क्वायर है, तो इसका मतलब मैं इनको एक साथ लिखकर कॉमन ले सकती हूँ। तो इस तरह हो सकता है कि एक्स स्क्वायर कॉमन होगा तो ए प्लस सी बन जाएगा। इसका मतलब जब मैं कोएफिशिएंट कंपेयर करूंगी, यहाँ तो है वन, सही है, और जब मैं इनको कंपेयर करूंगी, कोएफिशिएंट कंपेयर की ना वर्डिंग ज़रा यहाँ होनी चाहिए थी, चलो कोई नहीं। तो मैं इसको कंपेयर करूंगी तो यहाँ मेरे पास ए भी आएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट तो ए भी है और ये सी भी है, तो मैंने इस तरह लिखना है। अब क्या करना है, अब ये करना है कि सी की वैल्यू मेरे पास है जो कि है माइनस वन, तो minus one is equal to के साथ जाकर हो जाएगा टू। लिख कर दिखा देती हूँ कि वन है और ये ए है और सी की वैल्यू है minus one, minus one is equal to के साथ जाकर हो जाएगा टू, तो ए की वैल्यू हमारे पास कुछ इस तरह आ जाएगी जो कि होगी टू। तो यहाँ पर इस तरह हमने तीनों जो है वो कोएफिशिएंट सॉरी तीनों की जो वैल्यू है वो मालूम कर ली है। अब प्लस जो नजर आने वाली इक्वेशन में लिख देती हूँ। इक्वेशन बस इसी तरह लिखी हुई x square plus seven x plus three, ठीक है, जो क्वेश्चन था आपका एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस थ्री, और पहले ए है तो ए की वैल्यू हमारे पास है टू, तो टू डिवाइड बाय एक्स लिखा हुआ था, ठीक है। आप लोग चाहे तो वीडियो बैक करके देख सकते हैं। और यहाँ पर प्लस ही है और बी की वैल्यू वन है तो one divided by x square इसी तरह अगर c की वैल्यू को हम देखें तो c की वैल्यू है हमारे पास माइनस वन, तो मुझे यहाँ से साइन हटाना चाहिए, माइनस वन क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है ना, divide by x plus three. ये हो गया आपके पास आंसर क्वेश्चन नंबर टू का। स्टूडेंट्स उम्मीद है कि आपको पार्शियल फ्रैक्शन समझ में आया होगा विद सेम रूट्स। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आ, बाकी जो इसके और फर्दर क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में और करेंगे ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, क्योंकि हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत फर्क होता है, इसलिए हमें क्वेश्चन वो करवाने पड़ते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन मुकम्मल हो गया। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।